नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन ट्रेडर में। निफ्टी बैंक का हम लोग एनालिसिस करेंगे। डेट रहेगी अपनी 11 जुलाई और दिन रहेगा मंडे का। बहुत इंपॉर्टेंट एनालिसिस होने वाला है जिसमें हम वीकली कैंडल को भी एनालाइज करेंगे और देखेंगे कि भैया जुलाई मंथ में आगे जो जुलाई मंथ हमारा पूरा पड़ा हुआ है, जिसका अभी फर्स्ट ही वीक खत्म हुआ है और एक वीकली कैंडल अभी जस्ट बनी है, वहां पे हम निफ्टी को कहाँ पे देख रहे हैं। आज 8 हो गई, 9 की छुट्टी, 10 की छुट्टी, 11। तो चलिए आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, काफी चीजें डिस्कस करनी है, वीकली चार्ट भी देखेंगे, तो वीडियो को स्किप ना करिएगा। स्किप अगर आप करेंगे तो भैया आप अपने पैर पे ही कुल्हाड़ी मारेंगे, कुछ छूट जाएगा, देखोगे आधा, सुनोगे आधा, और फिर मंडे को करोगे भी उसका आधा, मिलेगा हाथ में क्या कुछ भी नहीं, और जेब से दोगे अपना। तो थोड़ा सा मैं अगर आपको दोस्तों पहले एक बार लेके जाऊं, ये वीडियो है, अगर आपको याद होगा जब दुनिया में निफ्टी को लेके बहुत तरह तरह की बातें हो रही थी, 19 जून, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नीचे की तरफ, ये 19 जून, और उस दिन खतरनाक नीचे यहाँ पे 15,000 क्या कहते हैं 300 के नीचे क्लोजिंग आई थी। ये आप लोगों को याद होगा जो उस दिन हुआ था मार्केट में, ठीक है। तो मैंने हमारा क्या व्यू था, ग्रीन ट्रेडर का क्या व्यू था, जस्ट 2 सेकंड में सुन लेते हैं।
तो मैं फिलहाल ये तो नहीं एंटिसिपेट कर रहा हूं कि ये, और अगर ये ऐसे करके ही चलता रहा, नहीं, इसने एक अप मूव देना पड़ेगा, एक अप मूव देना पड़ेगा जो कि 16,000 16,100 तक भी जा सकता है। यहां तक एक अप मूव देना चाहिए।
ये मैं बोल रहा हूं 19 जून को दोस्तों, और ये वीडियो को आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, 5000 से प्लस व्यूज हैं इसके ऊपर, जो कि मेरे जनरली इस वीडियो पे इतने आते नहीं है क्योंकि अभी हम बहुत ही छोटे यूट्यूबर हैं, ठीक है। यहाँ पे ये 5000 से प्लस व्यूज भी हैं, बट आप स्टडी का लेवल देख सकते हो, नॉलेज देख सकते हैं कि इस चैनल पे नॉलेज कितनी है, ठीक है। नहीं तो 14,500, 14,100 टारगेट लोगों ने खोल दिए थे, पर यहां से मार्केट कहाँ आया है, 16,300 के आसपास है, ठीक है। What we anticipated, what we made money in this move. आज से मैंने आपको पुट साइड के ट्रेड देने शुरू किए, नहीं तो इससे पहले आप टेलीग्राम पे जाके देखिए और मेरी एनालिसिस को देखिए, मैं हमेशा बाय साइड का ही ट्रेड दे रहा था।
ठीक है। अब मैं पुट साइड क्यों आया हूं, आइए वो भी आपको बता देता हूं। देखिए दोस्तों, ये आया इस पैटर्न का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ चला गया है और 50 EMA के ऊपर आपके निफ्टी 50 ने क्लोजिंग दी है, बट जो यहाँ कैंडल बनी है ये कोई कैंडल अच्छी नहीं है। और ये जो अपमूव आया था यहाँ से सीधा 50 EMA के ऊपर चला गया। एक बार में 50 EMA को इतना आसान नहीं है क्रॉस करना। आप अगर पीछे जाके देखेंगे, ठीक है, कहीं भी आप जाके देख लीजिए, 50 EMA एक बहुत बड़े रेजिस्टेंस का काम करता है और एक सपोर्ट का काम करता है जब कोई चीज ऊपर से नीचे आ रही होती है। जब कोई नीचे चीज ऊपर से नीचे से ऊपर जा रही होती है तो वो रेजिस्टेंस का काम करता है। ये देखिए, मैं छोटा सा आपको एग्जांपल देना चाहूंगा, फिलहाल ही ज्यादा पीछे नहीं जाते। ये देखिए नीचे इतना आसान नहीं है, और यहाँ पे इसने ये आज ऊपर क्लोजिंग दे के तो दिखा दिया, बट मैं मार्केट में बाई साइड में नहीं हूं, नहीं हूं तो नहीं हूं, नहीं हूं तो नहीं हूं। मार्केट में लिख लीजिए आप लोग, कम से कम 300 से 400 पॉइंट की गिरावट आनी है, गिरावट आनी है। अब या तो ये मंडे को ही नीचे आनी शुरू हो जाए, या फिर मंडे को ऊपर खोले, 12 12:30 बजे तक तेजी हो सकती है, उसके बाद मंडे से ही मार्केट नीचे आना चालू हो जाएगा और आपको स्क्रीन पे 16,000 एक बार टूटता हुआ दिखेगा। ये आप लिख लीजिए अपनी कॉपी किताबों में, ठीक है। अब हमें प्ले कैसे करना है, मेरा व्यू डाउन साइड है, बट प्ले कैसे करना है, या तो 16,150 ये जो आज का लो बना है इसके नीचे आपको निफ्टी मिले, ठीक है, आप 16,200 को लगाइए एसएल, निफ्टी को करिए सेल, आपके टारगेट है बिलो 16,000, ठीक है, with in Monday oblique Tuesday. ये है भैया पहला सिनेरियो अगर ऐसा मिलता है तो। दूसरा सिनेरियो निफ्टी में देखिए 100-150 पॉइंट की तेजी हो सकती है, मैं नकार नहीं रहा, पर इससे ज्यादा बड़ी तेजी नहीं हो सकती, ठीक है, इससे ज्यादा तेजी नहीं हो सकती। मैक्सिमम हद से हद, हद से हद निफ्टी 16,400 की तरफ जा सकता है, 16,400, 450 बस, ठीक है। बट जैसे ही मुझे 16,350 से लेके 16,400 के बीच में निफ्टी अगर दिखा, ठीक है, अगर दिखा, आंख बंद करके शॉर्ट मारना है उधर एसएल लेके कि कोई भी क्लोजिंग 16,400 के ऊपर हो जाती है। अगर कोई भी क्लोजिंग 16,400 के ऊपर हो जाती है, वहां पे सेल ही करना है निफ्टी को, टारगेट है आपका 16,000, ठीक है, विद इन फ्राइडे।
With in Friday. तो ये दो सिनेरियो है जिसमें हमें पुट लेके प्ले करना है। मैं एक तरफा बोल रहा हूं दोस्तों, तेजी नहीं करनी है, फंस मत जाना इधर, ठीक है, इधर फंस मत जाना। मैं ही था जिसने बोला था ना यहाँ से तेजी होगी, हुई भी है। मैं ही हूं जो बोल रहा हूं कि 300 से 400 पॉइंट की गिरावट आनी लाजमी है, आएगी, ठीक है, देख लेना आप लोग अगले वीक में। तो दो तरीके से पुट लेनी है, या तो 16,150 इसके आसपास मिले निफ्टी मंडे को, तब आपका टारगेट 16,000 से नीचे है, इवन 15,900 तक है। मुझे लगता है एक बार ये यहाँ पे रिटेस्ट होना चाहिए। ये जो रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये जो ब्रेकआउट आया है, ये ब्रेकआउट एक बार रिटेस्ट होना चाहिए। टेक्निकल का नियम भी यही कहता है। यहाँ से ब्रेकआउट आया, ऊपर चला गया, ऊपर चला गया, ये रिटेस्ट होना चाहिए। तो अल्टीमेटली आप हमारा टारगेट 15,900 है, ठीक है। हमें दो तरीके से शॉर्ट करना है, मैंने आपके साथ अच्छे से डिस्कस कर दिया है। पहला 16,150 इसके नीचे मिले तो मंडे को ही सेल कर दीजिए, 50 पॉइंट के ही एसएल लेके, 16,200 का एसएल लेके इसी लेवल के रिटेस्ट होने के लिए। दूसरा, अगर निफ्टी तेज खुलता है, 16,300 300 के आसपास खुलता है, तो एक दो घंटे तेज रह सकता है, बट कोई इतनी भरपूर तेजी नहीं होने वाली। आपको 16,400 अबव क्लोजिंग का एसएल लेके सेल कर देना है। उस सिनेरियो में भी आपका टारगेट 15,900 ही है, तब आपको 400 से 500 पॉइंट नीचे की तरफ दिख जाएगा निफ्टी। तो क्लियर एंड कट, बहुत ही क्रिस्प व्यू है। मैं ज्यादा कुछ आपको इसके ऊपर बाय उसके नीचे सेल नहीं करना चाहता, सिर्फ सेल ही करना, ठीक है। मैं आज से मंदी में आ गया हूं, सारे ट्रेड भी स्टॉक के जो भी आपको दे रहा हूं मैं वो सेल साइड के ही दे रहा हूं। और इससे पहले एक भी दिन मैंने आपको ये नहीं बोला है कि सेल करना है, ठीक है। तो कुछ स्टडी है, कुछ नॉलेज है, तभी बता रहा हूं। अब आ जाते हैं हम बैंक निफ्टी पे। बैंक निफ्टी भैया और भी ज्यादा तेजी दिखा रहा है, और ये तो 100 EMA के ऊपर है, बट इसको भी ठोकना है दोस्तों, इसको भी ठोकना है। अगर आपको पहला सिनेरियो लिख लीजिए, 35,330, ठीक है, 35,330 से लेके 35,500 के इसके बीच में मिले तो एसएल लगाइए आप 35,500 अबव क्लोजिंग का, और बैंक निफ्टी को सेल करना है। मुझे लगता है बैंक निफ्टी एक बार इधर जरूर आएगा, ठीक है। दो टारगेट है बैंक निफ्टी के जिस पे आपको नजर रखनी है अगले वीक। एक है 34,800, क्योंकि ये जो यहाँ पे एक जोन है, ठीक है, 34,800, और 34,800 भी तोड़ देता है तो 34,500 से लेके 34,400, ये लेवल जरूर रिटेस्ट होने चाहिए टेक्निकल का नियम यही कहता है। ये ब्रेकआउट के लेवल है, ये देख लीजिए आप, ये ब्रेकआउट है, ये एक बार रिटेस्ट होने चाहिए, उसके बाद निफ्टी फिर ऊपर जाएगा और बैंक निफ्टी भी ऊपर जाएगा। ये फॉर्मेशन बननी चाहिए। अगर नहीं बनती है, इसके ऊपर ही क्लोजिंग आती है यहाँ पे, तो फिर ये और ऊपर नहीं, फिर ये नीचे की तरफ आएगा। ठीक है, ये मैं आपको अभी बता रहा हूं। हेल्दी चीज वही है जो अपनी औकात में चले। अगर ये यहां से ऊपर जाता है, यहां से ऊपर जाता है, अब देखो बड़ी तेजी नहीं हो सकती। आप अगर सोच रहे हो यहां से 400-500 पॉइंट की तेजी आपको नेक्स्ट वीक में मिलेगी, नहीं मिलेगी भैया। मंडे को अगर ये ऊपर टिका के बंद कर देता है, ठीक है, 16,300-400 के बीच में, ओके। ट्यूसडे को भी ऊपर ही बंद करता है, बस कहानी खत्म है। फिर ये नीचे आएगा, फिर ये नए, हो सकता है नया लो तोड़ने के लिए आए जुलाई मंथ में, ठीक है, अगर ये फॉर्मेशन बनाता है तो, या अपनी ये लेवल को रिटेस्ट करता है, बढ़िया तरीके से लेवल रिटेस्ट होते हैं 10 EMA में नीचे की तरफ, फिर ऊपर जा सकता है। तो फिलहाल तो यही एंटिसिपेशन है। तो मूव को थोड़ा दिमाग को खाली रखते हुए सिर्फ नेक्स्ट वीक मंडे से ट्यूसडे हमें क्या करना है वो मैंने आपके साथ अच्छे से डिस्कस कर दिया है। और ग्रीन ट्रेडर की एक्यूरेसी क्या है वो आप सबने देखा है दोस्तों, ठीक है, वो सब ने देखा है। ये डाउन मूव, ये अप मूव, ये वो कैंडल थी, ठीक है, ये कैंडल, ये आपको याद होगा दुनिया रिसेशन की वीडियो बना रही थी, यूट्यूबर ने डिक्लेयर कर दिया था कि आएगा भैया नीचे की तरफ। आपको क्लियर व्यू दिया था कि 16,100-200 देखने को मिलना चाहिए। अब मैं बोल रहा हूं यहां से 400, 300 से 400 पॉइंट की मिनिमम गिरावट आपको मिल जानी चाहिए। मंडे ट्यूसडे को मिले, ठीक है, तो बहुत बढ़िया, वो हेल्दी होगी। बट अगर ये वेडनेसडे तक इसको टांग के रखते हैं फिर निफ्टी लंबा गिरेगा, फिर 15,900 के भी नीचे जाने के चांसेस है, ठीक है। ये मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए तो उस चैनल को, आपको दिख जाएगा कि किस प्रकार की नॉलेज है इस चैनल की, ठीक है। Thank you very much.